हाई दोस्तों स्वागत आप सबका मेरे चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे दुनिया की सबसे खतरनाक मचलियों के बारे में जी हाँ दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज मेरे चैनल को सिस्क्राइब कीजिए चलिए स्टार्ट करते हैं नीला समंदर देखने में बेहत ही खुबसूर्थ लगता इसके अंदर की दुनिया बहुत ही विशाल है इस दुनिया में कहीं सारे जीव रहते हैं इन में से कहीं बेहत ही छोटे और खुबसूर्थ हैं तो कई बेहद ही विशाल और खतरनाक हैं ये चाहे मगरमच्छों या फिर शार्क, वहेल या फिर पिराना आपने खतरनाक शार्क या पिराना मचलियों के बारे में तो सुना ही होगा जो बेहद ही खतरनाक होती हैं दरसल पानी के अंदर कई सारी ऐसी मचलियां हैं जो ना सिर्फ आपके लिए जानलेवा हो सकती हैं बलकि यह मचलियां आदमी तक को भी खा जाती हैं आज हम आपको पानी के इन मोंस्टर के बारे में बताएंगे जो बेहद ही खतरनाक है दा नट क्रेकर यह मचली दुनिया की अत्यन दूरलब मचलियों में से एक है और बहुत ही खतरनाक होती है कहीं जगा इन्हें पेसू भी कहा जाता है बता दें कि इस मचली के मुँ में दान्थ हैं जो हुबहु इंसान के तरह ही लगते हैं पूरी तरह से विक्सित एक पेसू मचली करीब 4 पिट लंबी होती है यह ब्राजिल के अलावा पेरिस, स्कैरडीनेविया और उशीनिया में पाई जाती है हालांकि इन जगों के अलावा भी कई नदियों में इसके मिलने की खबरें आती हैं नट क्रैकर मचली जिन शेत्रों में पाई जाती है वहां तैराकों को जाने से प्रतिबंदित कर दिया गया शारक मचली का नाम सुनते ही उसके खुंखार जबडे हमारे सामने आ जाते हैं आपको पता दें आज तक शारक के काटने से काफी मोते हो चुकी हैं हर साल शारक से काटे जाने की लगबग 50 गटनाएं रिकोर्ड की जाती हैं जिसमें सिरफ 10 पर्तिशत ही चानलेवा साबित होती हैं इनके दांत किसी आरी जैसे पैने होते हैं कांगो टाइगर फिश इस बरकार की मचलियां अप्रीकी देश में पाई जाती हैं इस देश की कांगो नदी में यह मचली ऐसी जगा पर मिलती है जिस जगा पर कम ही लोग पहुंच पाते हैं यह मचलियां पिरहाना से जुड़े होने की चलते पानी में मगर मच को भी असानी से खा सकती है यह मचलियां इनसान का भी शिकार करने में माहिर है इनके दान्द धारदार और लंबे होते हैं इनका वजन 440 किलो से अधिक हो सकता है सो फिश इस मचलि की लंबाई 7 फिट से 20 फिट तक होती है इनको कम ही लोग देख पाते हैं साथ ही यह मचलियां समुन्दर की गहराईयों में पाई जाती हैं यह नेट में भी नहीं पकड़ी जाती इनके फस जाने की स्थीती में फिशिरमेन इनको मार देते हैं इनका भार 317 किलो तक पाया गया है डीमन फिश दुनिया की सबसे खतरनाक मचली मानी जाती है यह बड़े से बड़े जीवों को निगल सकती है यह अफरीका की कांगो रिवर में पाई जाती है लोंगनोज गार यह मचलियां अमरीका की लेक चैंपलेन में भी पाई जाती है इनका अस्थव बेहत ही पुराना है इनका मुह एक मगरमच की तरह ही होता है अमरीका के अंदर इस मचली को क्रोकोडायल भी कहा जाता है इसका बार 136 किलो तक होता है क्विन्स लैंड ग्रोपर अस्ट्रेलिया की ग्रिस्बेन नदी में इस मचली को देखा जा सकता है इसकी खास बात यह है कि यह मचली अपना सेक्स बदल सकती है बहुत सारी मादा मचलियों के बीच एक नर ग्रोपर होता है जब वह नर इनके स्मू से हटता है तो स्मू की सबसे बड़ी मचली अपने सेक्स को चेंज कर नर में बदल जाती है वेल्स कैटफिश यह मचली यूरोप में पाई जाती है यह मचलियां अपने घरों में बचाव के लिए काफी सकत होती है अगर कोई तैरते हुए इनके घरों के पास पहुंच जाए तो यह उन्हें जरूर कारती है अपने छोटे दांतों से भी यह जोरदा तरीके से कारती है पिराना मचली को आदमखोर जीवों में शुमार किया जाता है कहते हैं कि 30 सेकंड के अंदर यह मचली इंसानी हटी तक को भी चबा सकती है पिराना मचली के आदमियों पर अटैक करने की सबसे अधिक घटना एमेजन नदी में सामने आई थी तो दोस्तों यह थी दुनिया की सबसे खतरनाक मचलीयों के बारे में जानकारी उमीद करती हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी आगे भी ऐसी लेटेस्ट जानकारी के लिए प्लीस मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिए नोटिफकेशन बेल को प्रेस कीजिए वीडियो को लाइक शियर कीजिए चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स वीडियो में किसी और महतपुर जानकारी के साथ तब तक किली बाइबाइब आपना याराकना